कि हैं एख स्थूडेंट टोड़े तोड़किंग अबाउट क्लास एट जोग्राफी चेप्टा टु में क्या है लैंड स्वाइल वाटर नेच्रल वेजिडीस न वाइल्ड डिशॉर्स तो रिसोर्स क्या है और रिसोर्स का क्लासिफिकेसन भी हम लोग अल्रेडी पर लिए है फास्ट चैप्टर में ठीक है तो देखो शेकंड चैप्टर में लैंड, स्रयṣ वथर, नेच्शनल वेज्डेशन, और वाइल ड्लाइब । रीस्वोर्स के बारे में है डिस्कॉस कर रहाई है थीक है तो देखो इस टन्रेगा में तो यह दो लोग डिसकास कर रहे है किस का किस जएगा में अलग अलग है तो यह दो जएगा में डिफरेंस क्या-क्या है हम लोग यह पूरा चेप्तर में देखेंगे और कुछ नहीं खीछ है तो देखो मुंबा Ave damn पीटावी मुंबा पिटार इन टूडिर्अ पेटर स्टे इन टूडिफरेंट पॉल्ड और ये यह दो जएगा में रहता है मुंबा और पिटार और इसकी इसकीश्य दिफटरेंस ये दो जाएगा का, quality of land, soil, water, natural vegetation, animal, and the use of technology, ये अलग-अलग है, New Zealand में अलग है, और Africa में अलग है, यानि कि मुंबाक की गाओं में अलग है, और किठर की गाओं में अलग है, क्या क्या अलग-अलग है, देखो, क्या क्या अलग-अलग है? the quality of land, soil, water, natural vegetation and animal and use of technology. यह सभी अलग-अलग है दोनो जाएगा में. ठीक है, the availability of such resource is the main reason places differ from each other. और हम लोग अल्रेडी पढ़ लिये है, resource, यह जो resource का, resource सभी जाएगा में equally distributed नहीं है, क्योंकि सब जाएगा में सब कुछ facility अवेलेबल नहीं है. कहाँ पर देखो plain region है, किसी जाएगा में mountain है, किसी जाएगा में plateau है. जैसे देखो राजस्थान का, राजस्थान में dessert है. राजस्थान में dessert है, तो राजस्थान में agricultural development नहीं होगा, लेकिन UP में agricultural development होगा besides Ganga River. गंगा रिफर साइड में है लेकि राजस्थान में देखो रेनफोलियन की बारिस काम होता है तो राजस्थान में राजस्थान में अगरी कल्चर डेवलम्मेंट नहीं होगा ठीक है ऐसे ही देखो इन दोनों के जैगा में भी एसाई डिफ्रेंट्स है अब देखो लैंड के बार में क्या बsty thinking देख लो लान्डी समुंगं सब्गिवार में क्या बोड़ायां रिस वाल्ड keyword ऑल एक बार देखर डौण देखर देख लेनिक्रेंड एक नाचरेलरिशोर्स है अनटरेल रिसोर्स क्या है ज्यो सब्कुछ बनाते यह सब कुछ पारखेंज करते एसा भी बहुत सर जाएगा है, जिस जाएगा में सभी मतलब लोक नहीं रहते हैं, यूच नहीं होता है, इन हैविटेट यानि की लोक रहने वाले जाएगा नहीं है, जैसे देखो तुम लोग पोलार रीजिन में चले जाओ, उस रीजिन में ज्यादा तर लोक नहीं रहते हैं, लोक ह जाएगा में इकुएल पोपूलेशन नहीं है इकुएल पोपूलेशन नहीं है जिस जाएगा में फैसिलेटी जादा होगा उसी जाएगा में जादातर लोग रहेंगे इस कारण के लिए आनहीवन दिस्टिब्यूशन बता रहें क्लाइमेट और लेंड की बजाए से ठीक है दा राग टोपोग्राफी स्टीप स्लोप ऑद माउंटेन लो लाइंग एरिया स्टेपेवेल टू वाटर लॉगिंग डिजर्ट एरिया थीक फॉरेस्ट एरिया सार्ट नर्मलिस फ्रस्ली पोपू जैसे माउंटेन अरिया में सब कुछ फैसिलिटे अबेलेवेल नहीं है रोड कंस्ट्राक्शन अच्छा नहीं है टांस्पोर्ट अच्छा नहीं है तो माउंटर लेजिन में भी ज्यादा तर लोगों नहीं रहते हैं आप देखो डिजर्ड में इस्पार्स पोपुलेशन यानि कि स्पार्सली पोपुलेशन देखो यह पर लिखा स्पार्सली यानि कि कम पोपुलेशन रहने वाले हैं क्योंकि उस टेकर का क्लाइमेटिक कंडिसेंट्स ठीक ठाक नहीं है इस कारण के लिए प्लेंड रिवर वेली ओफ वेली ओफर सुटेवल लैंड ऑप अगरी कल् भी है तो यह सबी देखो प्लेंड रिजिन में है यह नौर्ट अगरी कल्चर ज्यादा होता है इस एरिया में सुटेवल लैंड ऑफ अगरी कल्चर ज्यादा होता है इसलिए यूपी बिहार वेस्ट वेंगल यह सब ही जएगा में ज्यादा दरलोग रहने वाले हैं ठीक है here's this are densely populated ages 300 ohm and प्रिष्मी में अभी ऐसा है आर्फ हर उर्फ इस में जी सब्चार जाएगा में पॉपुलेशन उसी जाएगा में जाएगा में जाएगा में जाएगा होता है सब कुछ facility available है उसी जाएगा में आप देखो Land use पहले समझना होगा Land use क्या है लेंड यूज याने कि लेंड को यूज करते हैं, यूज करना उसी को बोरेंड यूज, ठीक है, लेंड is used for different purpose, लेंड को यूज करते हैं, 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 इसी को बोलते हैं लेंड यूस अब देखो यह लेंड यूस को कंट्रोल करने का लेंड यूस को कंट्रोल करते हैं किस जाएगा में कैसा लेंड यूस होना चाहिए इसी को कंट्रोल करते हैं स्कूरं कॉमें अथा ने रालकुत्र यूसरी पिंहें तोप्लिकंते में वाधर्क ये कि créd अब ग्रर्फिक्षा अच्वास फैक्टर व्यर्ट्र ये फीजिकला मैंद ताइस एरिया भेज्ड डिसर्ट अरिया है उस एरिऊमेश य्जादा डिसर्ट नहीं नहीं रहने वाले हैं जी सेरिह मां देखो उपजाओ स्विल है याशचीन में यहें gather लोक रहेंगे तो physical factor 낮 мал song कोई क्षिए नहीं कर सकते इसे को पोलते फिजिकल चैंज नहीं कर सकते तो टोज़ाआफी यह भी कोई थ dışर हो बसकते नहीं है ठीक है अब देखो human factor, human factor में क्या क्या है, human factor साच अज population and technology are also important determined of land use pattern, अब देखो human factor यानकी human क्या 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 करते है, साच इस population and technology are also important determined of land use pattern, population भी, human factor में आता है population, population ज्यादा increase हो रही है, और इस कारण के लिए देखो, इस कारण के लिए, ज्यादा तर लोग landed area यूज करेंगे, तो problem ज्यादा होगा, क्योंकि देखो, land तो ज्यादा नहीं बड़ेगा, मेरे पास जितना जमीन है, वो जमीन ज्य ज्यादा हो जाएगा, क्या नहीं होगा, इसी कारण के लिए, ठीक है, इसी कारण के लिए, और human technology के थ्रू भी, control ये कर सकते है, अब देखो, इस जगा में land use बता रहे है, land use in selected country, कुछ country का land use बता रहे है, तो पहले देखो, ये हिंदी में बोलते था, कुछ countries का नाम बता जाएगा में crop land, यानि कि जीस जाएगा में agriculture होता है, pasture land, यानि कि जीस एरिया में पोस्वों को चराते है, पोस्वों को चराते, यानि कि grazing area को बोलते है, pasture land, अब देखो forest तो पता ही है, जंगल और आदार use, आदार use में आता है, हम लोग का, आता है, देखो, आउस्टेलिया का पोस्फो में चरिक्ष। इनदास्ट्री में इंडस्ट्री स्रोड यह सब कुछ पर्पास ज्यादा था धा यूज किया गया है इसा यूज परियू cancel डिया करन के दिखो और इंदिया कवीन टोटाल एरिया में ज्यादा यूज किया जाता है उद्यूरे हॉजी किया ज aware अब में देखवा हम लोगों को वाल्ड में टोटल, वाल्ड में फोरेस्ट है 31%, पेस्चिछों राइने की ग्रेजिंग पोस्वों को चराने के लिए हैं, वाल्ड में 26%, और अधर्स परपस यांनकी रोड, रESIDENCIALE परपस है 32%, ठीके, अब देखते चलो, क्या है, लेंड अन्सो क्लासिफाइड लेंड को सब्सक्राइब करा जाता है अब लेंड को सबते कि बोधे होाई प्रतस हो से रेलोए होगा, यह सभी होगा community land, क्योंकि यह सभी लोग यूज करते हैं, यह सभी लोग यूज करते हैं, मतलब सभी लोग मिलकर यूज करते हैं, garden को, road को भी सभी लोग यूज करते हैं, रेलोए को सभी लोग यूज करते हैं, ठीके, तो यह सभी हो जाएगा हम लोग का community land, यह सभी हो जाएगा हमें लोगा community land अब देखो private land जो individual land है अपना अपना जमीन है उसी को बोलते private land यान की personal land अब देखो जो private है जो sorry जो community land है वो community land को और बोलते common resource property यान की सभी लोगों के लिए है इसी कारण के लिए common resource property अब देखो people and their demand are cover grazing but the availability of land is limited but यह land देखो limited है क्योंकि कोई कुछ purpose अगर use करेंगे तो जितना land है उससे तो ज्यादा नहीं हो जाएगा ना उतना ही रहेगा तो इसी लिए बोली लिमिटेड the quality of land also different place to place यह देखो quality of land यह place to place different होता है यान की अलग अलग होता है क्योंकि देखो राजस्थान का landed area अलग है राजस्थान desert है और UP का भी अलग है ठीक है तो अलग-अलग place के ओपर यह अलग-अलग होता है ठीक है आप देखो कुछ कुछ जएगा में land को यूज किया जाता है तूड़े दा वस्ट चेंज इन दा लेंड इूस पेटर अल्सो रिफ्लेक्ट दा काल्चेरल चेंज इन और सोसाइटी और इस टाइम में ज्यादा तर प्रभावित कर रहे हैं human को लेंड डीग्रेडेशन यह अच्छे से पड़ेव लेंड डीग्रेडेशन लेंड स्लाइड स्वयल इरोसें डिजर्टिफिकेशन अधा मैजर्ट्रेड थे टू अगर्मेंट विकोज द एक्सपेंस रप्न अप अगरिकाल्चर एंड कॉंस्ट्रक्शन अक्टिवीटी होता है आपा रेड़ेऊ से लिवार एडिया को सोइल आजाता है इसे को बलते हैं स्वैल इरोसेंट इसे मिट्टी हट हैं सब्सक्राइब देंगे, तो मिट्टी को support देगा कर नहीं देंगे, ठीके, अब देखो land slide, land slide ज़्यादा होता है, mountain region में land slide सबसे ज़्यादा होता है, desertification यानि कि ज़्यादा तर पेड को काटना, और यह सब कुछ threat कर रही है, हम लोग का environment को, और देखो expansion of agriculture and construction activity, और ज़्यादा तर agriculture area भी increase कर रही है, इस करन के लिए land यूज कर रही है, और कुछ construction activity, यानि कुछ industries परपास भी land को सभी लोग यूज करते हैं, देखो यहाँ पर example दिया गया है, change in land use over time, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो, rail line बनाए है, यहाँ पर इससे निखु eq college business बनाई हैं, और देखो यहाँ पर road purpose यूज के हैं, रोड देखो देखो यहाँ पर tabersonal Purpose, यहाँ पर hospital यूज वगेर बनाने के लिए यूज किये हैं, यहाँ पर भी road purpose के हैं, यहाँ पर देखो, बरा बरा बिल्डिंग पनाने के लिए यूज किये है और रेलोए के लिए भी यूज किये है तो यह डिफरेंट परपास है अब लेंड यूज आप देखो पॉपुलेशन एंड द्यार और ओवर्गेजिंग डिमांडेड हैज लेड तो लार्ज स्किल डेस्ट्रक्शन और फॉरिस्ट ज्यादा दर पेड काटने की बेज़े से यह नेचरल रिसोर्स नेचरल रिसोर्स कम हो रही है और अगर देखो पॉपुलेशन ज्यादा होगा पॉपुलेशन ज्यादा होगा तो ज्यादा दर पेड रहने के लिए तो घर बनाना होगा तो और जिस जाएगा में घर बनाए डिखो यह बहुत अच्छे लिखा है, afforestation, land reclamation, regulated and chemical pesticide, and fertilizer and checks on, and checks on over gaging are some of common methods used to conserve land resource, यह अच्छे सो देखो यह बहुत अच्चे लिखा है, afforestation हम लोगों को यह संगगरक्षन किसके थू करना होगा, how to conserve land resource अगर ये exam में question आएगा तो यहाँ से लिखना होगा यहाँ से लेकर यहाँ था ठीक है तो देखो में लेक लेते है afforestation यान की ज्यादातर पेड़ लगाना होगा afforestation deforestation मतलब पेड़ काटना पेड़ लागा न ठीक है लेकर की ज्यादा के स favor करो ओने उसी को धेकल говорю मेनेशन है chemical फार्टिलाइज़ एड़ पेस्टीसाइड और हम लोग जो यूज़ करते हैं खेत में पेस्टीसाइड यह काम यूज़ करना होगा यान की पोस्वों को ज़्यादा तर एक जागा में नहीं चलाना होगा नहीं तो उस जागा का मिट्टी खाराप हो जाता है और some the common method used to conserve land resource और ये इसके through तुम ये सभी method के through तुम land resource को conserve कर सकते हो तो क्या-क्या point बता है और एक बार देख लेते हैं चलो forestation यान की पेर लगाना होगा land reclamation यान की हम लोगो recycling के through land को use करना होगा regulated use of chemical pesticide यान की control में use करना होगा chemical pesticide को and check on overgaging are from the common method and check overgaging यान की पोसो को एक एरिया में मतलब कम मत्रा में चराना ठीक है और इसके through land conserve हो सकता है इस जगा में देखो बता रही है land slide के बारे में land slide are simply defined as the mass movement ये land slide यान की मिट्टी का धस जाना यान की rock rock को धस जाना पत्थर को धस जाना भी बोल सकते हो ठीक है देखो land slide में क्या बता रही है एक बार अच्छे से देख लो पूरा clear हो जाएगा tension मतलो land slide are simply defined as the mass movement of rock mass movement of rock movement यान की एक जगा से दूसरे जगा जाना mass movement होता है rock का rock का एक जगा से दूसरे जगा धस जाना इसी को बोलता है land slide debris और earth down slope slope के through जैसे देखो ये slope है इस area का rock इस area में आजाता है upper area से lower area आजाता है थीक है तो इसी को बोलती land slide तो ये किस के through होता है देखो आर्थ quick के through ये होता है आर्थ quick के through होता है flood and volcanoes की बज़े से आर्थक्विक यानि कि भूकम के बज़े से होता है फ्लार यानि कि ज्यादा बारिस होने की बज़े से ये उपर का चट्टन धस जाता है ये उपर का चट्टन धस के नीचे आ जाता है ठीक है ये आर्थक्विक के कारण होता है फ्लार यानि कि ज्यादा बारिस होने के कारण ह बारिस वोनी की बज़ेश से यह होता है तो देखो लेंड श्लाइड यान की रोक मास मुवमेंट ओफ रॉक एंड रीजन क्या क्या है रिजन है आर्ट्विक फ्लाड एंड वॉल्कानो डेन देखो क्या बतारी के स्टेडिस जगा में देखो इक गाउं का एक्जम्पल दिया घ्राइडवाइड हुआ हैं इस किसे एरिया में कैसे लेंड्स ठीकें देखो इस गाओ में इस गाओ का इस खाम में के इस सैड़ेया में हैं कशलाट ये सोब्सक्रात इता है अब मशनी में डूहिए और इस तनर बनेग्ड और कर दोन को कर दिएलिएलिटा 그래도 हाइवे 22 नेशनल हाइवे 22 हिंदूस्थान तिव्बत रोड उसी रोड का नाम है हिंदूस्थान तिव्बत रोड यह रोड है यह रोड किस चेगा में है हिमाचल पदेश में है इस रोड में हुआ है लेंड स्लाइड इस रोड में हुआ है लेंड स्लाइड इस लेंड लाइब ब्लाइब ब्लाइब देखो बीड़ेज में भी कुछ प्रोब्लेम हुआ है और एक जैगा का मिट्टी धस जाने के बज़े से और प्रोब्लेम हुए किस जैगा में और यह रोड पूरा धस गया है दाप पंजी विलेज वाज कंप्लेटली भैकेट टु एवड़ ए तो हम लोगो पहले सी क्या करना कॉइस इसे को पूर्रे रही में कानीम धसक pra纏 technique has empowered us to understand what factor calls landslide and how to manage them और हम लोग को देखो कुछ advancement करना होगा, advance in scientific technique, कुछ scientific use करने के बाद, कुछ scientific use, scientific technique use करना होगा, जिसके थ्रू उस एरिया में कुछ problem create नहीं हो सकी, इस कारणे के लिए, देखो some broad mitigation, कुछ broad mitigation की बात किये गया है, mitigation of landslide are follows, क्या, क्या mitigation के बाद किये है, एक बर देख लो, hazard mapping to locate area, prone to landslide, hence such areas can be avoided for building settlement, हम लोग को क्या करना होगा, hazard mapping, हम लोग को एक map बनाना होगा, हम लोग को एक map बनाना होगा, और इस map के थ्रू हम लोग को पहले locate करना होगा, की सेरिया में landslide ज्यादातर होआ है, और हो सकता है, ठीके, फिर इस सेरिया में, फिर इस सेरिया में, इस सेरिया में ज्यादातर landslide होता है, तो पहले हम लोग को क्या करना होगा, उस सेरिया में, ज्यादातर building नहीं बनाना होगा, लाओ सेरिया में क्योंकि बिल्दिंग बनाएंगे फिर भी धस जाएगा इस कारण के लिए लोगों थार्ड पॉइंट के लिए इन्क्रीजिन कभर ऑफ एरेश्ट लैंड साइड हम लोगों क्या करना होगाँ ज्यादा तर एरिया को वेजिटेशन कभर करनें का प्रयास करना होगा देखो फ्लाड होने की बज़य से रिवार में फलो होता है ज्यादा तर पानी तो हम और रेन वाटरियन की ज़्यादा बारिस होने की बज़ए से आपर एरिया से लोवर एरिया तक तो हम लोगों को पता है वाटर तो फ्लो जरूर करेंगे तो यह स्लोप को कम करना होगा ठीक है तो चलो इस क्लास में तो लैंड के बारे में डिस्कास कर दिया और नेक्स्ट क्लास में बताँगा सोयल के बारे में अगर यह वीडियो अच्छ लगेगा तो सब्सक्राइब जरूर करना थेंक्यू